How to share H D images on WhatsApp. WhatsApp पे HDimages किस तरीके से शेयर की जाती हैं, आइए जानते हैं। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, व्हाट्सएप में जब इमेज शेयर कर रहे होते हैं तो अटैचमेंट करते हैं और डायरेक्ट गैलरी से इमेज अटैच कर कर रेसिपिएंट को सेंड कर देते हैं। इसमें होता ये है कि व्हाट्सएप जो है इमेज की साइज़ और इमेज की क्वालिटी रिड्यूस करता है और देन उसको सेंड करता है रेसिपिएंट के पास। तो ये एक तरीके से वो क्वालिटी रेसिपिएंट को नहीं मिल पाती जो सेंडर के पास होती है। तो इसका करेक्ट मेथड ये है कि मेथड वन ये कहता है कि आपने सबसे पहले व्हाट्सएप ऑन किया और सेटिंग्स में चले गए। सेटिंग्स में जाने के बाद स्टोरेज एंड डेटा का ऑप्शन अब शो हो रहा है, इसको क्लिक करेंगे और इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है मीडिया अपलोड क्वालिटी में फ़ोटो अपलोड क्वालिटी, जो कि ऑटो रिकमेंडेड से हटाकर बेस्ट क्वालिटी कर देनी है। फिर उसके बाद व्हाट्सएप वापस से रीस्टार्ट करना है और गैलरी से इमेज को अटैच करने के बाद सेंड कर देंगे। इससे होगा ये कि इमेज की जो है वो बेस्ट क्वालिटी रेसिपिएंट को रिसीव होगी। ऑटो में ये है कि व्हाट्सएप जो है साइज़ को रिड्यूस करेगा, जबकि बेस्ट क्वालिटी जब हम भेजेंगे तो बेस्ट रिजल्ट्स के साथ वो रेसिपिएंट को मिलेगी। द सेकंड मेथड इज़ कि व्हाट्सएप आपने ऑन किया अगेन, इस बार हमने रेसिपिएंट को डायरेक्ट क्लिक किया, अटैचमेंट का बटन प्रेस करने के बाद हम डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे और फिर हम ब्राउज़ करेंगे अदर डॉक्यूमेंट्स। तो यहाँ पर हमारे पास images खुल जाएंगी। मैंने images का फोल्डर पहले से खोला हुआ था तो इसलिए डायरेक्ट images खुल गई। अदरवाइज़ टॉप लेफ़्ट पे थ्री बार्स आ रहे हैं, इसको प्रेस करेंगे या वीडियोस images का ऑप्शन अवेलेबल होता है, वहाँ से हम images को सेलेक्ट करेंगे। ऑन को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ फोल्डर्स अवेलेबल होंगे, वहाँ से हमने एल्बम वन चूज़ किया, पिक्चर को सेलेक्ट किया जो कि एक डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट होने के बाद रेसिपिएंट को सेंड हो जाएगी। यहाँ पे ये पिक्चर रेसिपिएंट को सेंड हो गई है। अब हम सेकंड व्हाट्सएप खोलेंगे जो कि मेरे सेकंड मोबाइल का व्हाट्सएप है, जो मैंने अपने सेम मोबाइल में रखा हुआ है। यहाँ पे रेसिपिएंट को मेरे सेकंड मोबाइल पे अकाउंट में तस्वीरें रिसीव हो गई हैं।
तो जो ऑटो क्वालिटी है और जो बेस्ट क्वालिटी है वो सेवनटीन के बी की है, जो जबकि डॉक्यूमेंटेड जो है वो ओरिजिनल क्वालिटी में आई है one seventy four K B. Thanks for watching.